जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में tally prime सीखेंगे हम लोग। तो tally prime खोलने के लिए सबसे पहले tally prime का ये जो आपको सिंबल दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से tally prime आपका ओपन होगा। यही डिज़ाइन है tally prime खोलने का। थोड़ा देर वेट करना है तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ से आप सीखेंगे तो सीखने के लिए एजुकेशनल मोड की ज़रूरत होती है। तो एजुकेशनल मोड खोलने के लिए यहाँ से क्लिक करेंगे एजुकेशनल मोड पे। अब आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो कीबोर्ड से एस्केप बटन प्रेस करना है, जो कीबोर्ड में ई एस सी बटन सबसे ऊपर कॉर्नर में होता है, तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको नया कंपनी बनाना है। अगर पहले से बना हुआ कंपनी है तो यहाँ पे तो शो करेगा ही करेगा, लेकिन आपको नया कंपनी बनाना है, हमें नए तरीके से सीखना है, तो हम करेंगे यहाँ पे क्रिएट कंपनी का इस्तेमाल। अगर आपके पास पहले से बना हुआ कंपनी है तो यहाँ से आप खोल सकते हैं। जो खोलना हम बताएंगे कैसे खोलना है। फिलहाल आपको नया बनाना है तो नया कंपनी क्रिएट में जाएंगे और इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद दोस्तों हम कंपनी एक बनाएंगे A S D P V T के नाम से, एल टी डी। कंपनी का नाम है A S D P V T L T D. मैंने यहाँ पे नाम लिख लिया। लिखने के बाद इंटर करेंगे तो मेलिंग नेम सेम रहेगा। फिर इंटर करेंगे तो एड्रेस पूछेगा, एड्रेस आप डाल लीजिएगा। इंटर करेंगे, स्टेट आप डाल लीजिएगा यहाँ से सर्च करके सारे स्टेट यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। आपको जो भी स्टेट डालना है, जैसे उत्तर प्रदेश हम डाल लेते हैं, पिन कोड नंबर डाल लेते हैं जो पिन कोड नंबर है आपका। उसके बाद इंटर करेंगे, मोबाइल नंबर डाल लेंगे, फैक्स, ईमेल, वेबसाइट अगर है कंपनी का तो डालें, नहीं है तो छोड़ दें। इंटर करने के बाद यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर एक चार चौबीस में काम कर रहे हैं तो फाइनेंशियल ईयर एक चार चौबीस होगा। फिर इंटर करेंगे तो big big book beginning from का एक ऑप्शन दिखाई देगा, जो सेम डेट हम यहाँ पे डाल लेंगे, इंटर करेंगे। इंडियन रुपीज़ का करेंसी सिंबल दिखाई देगा, I N R Indian rupees. Enter करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको बोला जाएगा company create successfully, means company आपका बना दिया गया है, लेकिन enable the features as per business need. अपने बिजनेस के नीड के हिसाब से आप इसमें फीचर्स को यस कर सकते हैं। तो अभी तो हम नया कंपनी बना रहे हैं तो हमें ज़्यादा फीचर्स की ज़रूरत है नहीं, तो जो फीचर्स बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी के थ्रू यस नो किया गया है हम वही रखेंगे। तो हम सिर्फ इंटर करेंगे। तो इंटर करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा टैक्सेशन का, जिसमें जीएसटी का ऑप्शन फर्स्ट टाइम दिखाई देगा। तो जीएसटी में आपको जीएसटी नंबर डालना होता है। तो जैसे ही यह ऑप्शन यस रहेगा आपका, इंटर करेंगे तो आपको जीएसटी डिटेल्स का एक फॉर्म दिखेगा, जिसमें स्टेट रेगुलर, टाइप रेगुलर और जीएसटी नंबर का यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें जा करके अपना जीएसटी नंबर पुट कर लेना है और इंटर करके इसे भी एक्सेप्ट कर देना है। एक्सेप्ट कर देने के बाद फिर कर्सर यहाँ पे आ जाएगा आपका, आप इंटर करते रहिए और इसे भी एक्सेप्ट कर लीजिए।
जब एक्सेप्ट हो जाएगा तो आपकी कंपनी इस तरह के इंटरफेस में दिखाई देगी। यहाँ पे करंट पीरियड आपका लिखा हुआ होगा, करंट कंपनी का नाम, डेट लिखा हुआ होगा यहाँ पे, और voucher no entry, gateway of Tally में रहेंगे हम लोग, जिसमें मास्टर ट्रांजैक्शन, यूटिलिटीज़ और रिपोर्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो ये आपकी फर्स्ट टाइम कंपनी बनेगी। कुछ ऊपर में शॉर्टकट की दिखाई देंगे, यहाँ पे भी यहाँ पे कुछ शॉर्टकट की के लिस्ट दिखाई देंगे काम के हिसाब से। तो ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। tally prime का लोगो यहाँ पे दिखाई देगा आपको, ठीक है। तो ये सारे चीज़ आपको फर्स्ट टाइम के इंटरफेस में दिखाई देता है। लेकिन अगर इस कंपनी के बारे में डिटेल्स जानना होता है तो हम यहाँ से कंपनी पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सर्च ऑप्शन पे जाएंगे तो ये कंपनी का डिटेल्स दिखेगा। कंपनी का नाम A S D P V T L T D और इसका serial number one zero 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 पाँच, मतलब ये कंपनी का सीरियल नंबर है पहचानने के लिए। हो सके इस नाम से पहले से भी कंपनी बना हुआ है तो आप सीरियल नंबर से भी पहचान सके। शट का मतलब होता है बंद करना। एक बार इंटर करेंगे तो कंपनी आपकी बंद हो जाएगी। देखिए फिर से हम वही नंबर पे आ गए। अब हमें कंपनी खोलनी है, जो फर्स्ट टाइम tally को खोले थे उसी टाइप का डिज़ाइन रहेगा। तो ये वाली मेरी कंपनी है जीरो जीरो पाँच वाली, तो हम इसे इंटर करेंगे तो कंपनी मेरी खुल जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ऐसे आ, कोई भी कंपनी मेरा ना खोले, हम इसमें पासवर्ड देना चाहेंगे तो हम इसी ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से जाने के बाद हम सिक्योरिटी ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे। सिक्योरिटी में जाने के बाद इस ऑप्शन को हम यस करेंगे, इंटर करेंगे तो यूज़र नेम पूछेगा, जिसमें हम एम के डाल देते हैं। अब पासवर्ड में हम अपना एक पासवर्ड डाल देते हैं, सेम पासवर्ड रिपीट कर देंगे और इंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। यहाँ से इसको हम हटा लेते हैं, ये ऑप्शन नॉन रहेगा, यूज़र नेम और एक्सेस। अब आपकी कंपनी को बंद करनी है तो कंपनी में जाएंगे, सर्च ऑप्शन पे जाएंगे और इंटर करेंगे। कंपनी तो बंद हो गई, लेकिन आप फिर से इस कंपनी को खोलेंगे तो पासवर्ड पूछेगी। देखिए यूज़र नेम पूछ रही है तो यूज़र नेम डालेंगे, जो पासवर्ड था उसे डाल देंगे, इंटर कर देंगे तो कंपनी खुलेगी, अदरवाइज़ नहीं खुलेगी। अगर हम इस tally को भी बंद कर देते हैं, जैसे tally बंद कर दिए, अब tally को फिर से डबल क्लिक करके खोल रहा है, आपसे यूज़र आईडी पासवर्ड पूछेगी तब जाकर के कंपनी खुलेगी, अदरवाइज़ नहीं खुलेगी। यहाँ से एजुकेशनल मोड करना है आपको, यहाँ पे स्केप करना है आपको। अब कंपनी का यहाँ पे आपको खोज लेना है कौन सी कंपनी है आपकी, इंटर करनी है तो आपसे यूज़र नेम पूछेगा। बहुत ही सिक्योर कंपनी हो गई आपकी, अब इसे कोई भी व्यक्ति, अननोन व्यक्ति नहीं खोल सकता है। तो ये कंपनी आपकी सिक्योर हो गई, जिसके अंदर हम ये सारे चीज़ों को सीखेंगे। तो दोस्तों अगर आप tally में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि tally से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ हम आपके लिए लेकर के आएंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.